So hey guys, welcome back to my YouTube channel. So दोस्तों मैं हूं नजरुल रजा और आप देख रहे हैं आपका अपना ही channel Nashrin electric tech. So friends आज की इस वीडियो में पांच blade farata fan motor की फुल Rewinding data जानने वाले हैं। जैसा फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो, ये जो हमारी स्टेटर है ये हमारी पांच ब्लेड वाली पंखे की स्टेटर है। तो आज की इस वीडियो में आपको मैं यहाँ पे जो aluminum data बताने वाला हूँ, काफी तगड़ी वाली आपको मैं डाटा बताऊंगा। यानी कि आप अगर इस डाटा को यूज करते हो अपने मोटर पंखे में तो बेहतरीन यहाँ पे जो आपको रिस्पॉन्स मिलने वाली है और यहाँ पे आपकी मोटर दोस्तों बिल्कुल भी हीट नहीं होने वाली है। और दोस्तों हवा का आप जो है टेंशन ही छोड़ दीजिए, काफी अच्छी खासी यहाँ पे जो आपको हवा मिलने वाली है, वो तो आपको मैं लास्ट में चेक करा के भी मैं दिखाने वाला हूँ। दोस्तों इस वीडियो में आपको मैं ए टू जेड प्रोसेस दिखाने वाला हूँ। यहाँ पे इसकी स्टेटर साइज से लेके आउटर डाई, इनर डाई और यहाँ पे इसकी बेसिक इन्फॉर्मेशन, और यहीं पे दोस्तों हमें एस डब्ल्यू जी कौन सी यूज करनी है, कॉइल टर्न हमारी क्या होगी, कॉइल डिस्टेंस हमारी क्या होने वाली है, कॉइल पिच हमारी क्या होने वाली है, सारा चीज़ आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताने की कोशिश करूंगा। रिक्वेस्ट दोस्तों यहाँ पे आपसे यही रहेगी कि वीडियो को बिना स्किप के शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा, काफ़ी अच्छी यहाँ पे आपको जो है जानकारी मिलती है और आगे भी मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और साथ ही फ्रेंड्स जो बंदे चैनल पर पहले बार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि न्यू लेटेस्ट हमारी जो भी आने वाली वीडियो होगी आप लोग को जल्द देखने को मिले। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स इस मोटर की हम कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जान लेंगे ताकि दोस्तों इस डाटा को हम कोई भी स्टेटर में आसानी से यूज कर पाए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो हमारी ये स्टेटर है दोस्तों, इसमें अगर स्लॉट की संख्या की बात की जाए तो ये हमारी टोटल 24 स्लॉट है। यहीं पे दोस्तों हमने जो सात नंबर की पीवीसी कटिंग वाले पेपर को इंस्टॉलेशन किया हुआ है स्लॉट में। यहीं पे दोस्तों ये फैन हमारे सिंगल फेस 220 वोल्ट एसी करंट पे रन भी करती है। यहीं पे दोस्तों अगर कैपेसिटर की बात की जाए तो इस फैन को चलाने के लिए दोस्तों हम चार एमएफडी की कैपेसिटर को यूज में लेते हैं। यहीं पे दोस्तों इस फैन की अगर rpm की बात की जाए तो ये फैन हमारी 1440 rpm में आती है। यानी कि इसकी जो हमारी Winding होती है दोस्तों ये हमारी चार पोल में Winding होती है। चार कॉइल दोस्तों हमारी रनिंग की होती है और चार कॉइल दोस्तों हमारी स्टार्टिंग कॉइल की होती है। यानी कि टोटल जो हमारी कॉइल बनती है इसमें टोटल आठ कॉइल होती है। तो इस पंखे के अंदर जो हम ब्लेड इस्तेमाल करते हैं वो हमारी पांच पत्ती वाली होती है, तीन पत्ती वाली भी इसके अंदर हमारी जो है ब्लेड इस्तेमाल की जाती है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पे इस स्टेटर की मोटाई जान लेंगे, यानी कि इसकी थिकनेस हमारी क्या है। तो यहाँ पे स्टेटर की मोटाई की बात की जाए तो ये हमारी एक इंच की आ रही है। अगर दोस्तों इसको हम एमएम में कन्वर्ट करते हैं तो ये हमारी जो है पच्चीस एमएम की आ रही है। एक दो एमएम दोस्तों आपकी जो इधर उधर हो सकती है, आप इस डाटा को यूज कर सकते हो। यहीं पे दोस्तों इनर डाई की बात की जाए जहाँ पे हमारी रोटर लगती है तो वो हमारी कितनी आ जाती है, चलिए वो भी देख लेते हैं। तो दोस्तों इनर डाई जो हमारी आ रही है दोस्तों ये हमारी जो छः सेंटीमीटर की आ रही है। यहीं पे दोस्तों ओडी की बात कर लेते हैं, यानी कि आउटर डाई यहाँ से यहाँ तक की दूरी ये हमारी कितनी आ जाती है, तो आउटर डाई फ्रेंड्स यहाँ पे जो साढ़े दस सेंटीमीटर की आ रही है। तो दोस्तों हमारी स्टेटर की कुछ इस तरह से थिकनेस है। दोस्तों कंपनी जो इसके अंदर डाटा डालते हैं दोस्तों वो सिर्फ एक ही वायर से डालते हैं, यानी कि एस डब्ल्यू जी रनिंग और स्टार्टिंग की यहाँ पे जो सेम होती है। तो इसी तरह से दोस्तों आपको मैं जो डाटा बताने वाला हूँ यहाँ पे रनिंग और स्टार्टिंग की यहाँ पे जो सेम एस डब्ल्यू जी होने वाली है।
तो चलिए दोस्तों यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन तो हमने जान लिया है। अब आइए दोस्तों यहाँ पर हम डाटा की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे aluminum data मैं आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पे एक कॉइल हमने जो है बना के रेडी किया हुआ है, जो हमारी रनिंग कॉइल की है। क्योंकि दोस्तों हमारी जो इसके अंदर कॉइल डलती है सबसे पहला नंबर वो होती है दोस्तों हमारी रनिंग कॉइल की। तो इसलिए दोस्तों हम यहाँ पे जो रनिंग कॉइल की हमने यहाँ पे जो है कॉइल बना लिया है hand grinder coil winding machine से। तो दोस्तों आइए अब आपको मैं यहाँ पे डाटा बताता हूँ। अभी दोस्तों जो आपसे मैं डाटा शेयर करने वाला हूँ दोस्तों, हो सके तो आप जो है इसे नोटबुक में नोट कर लीजिएगा, काफी यहाँ पे जो है हेल्पफुल होने वाली है। दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पे एस डब्ल्यू जी की बात करते हैं, यानी कि रनिंग कॉइल में आपको जो वायर यूज करनी है दोस्तों वो आपकी 30 नंबर की aluminum वायर होने वाली है। यहीं पे दोस्तों अगर कॉइल टर्न की बात की जाए तो एक सेट में आपको जो यहाँ पे कॉइल टर्न देनी है वो आपकी होगी 160 टर्न। इस तरह से दोस्तों आपको जो है चार कॉइल जो है बना लेनी है 160 टर्न की। तो दोस्तों यहाँ पे जो है कॉइल टर्न जान लिया, तो यहाँ पे मायने रखता है कॉइल डिस्टेंस, क्योंकि दोस्तों हम कॉइल को ज़्यादा बड़ा बनाएंगे तो हमारी बॉडी में टच होगी और यहाँ पे ज़्यादा कॉइल को छोटा करेंगे तो हमारे यहाँ पे कॉइल डालने में भी दिक्कत होगी। तो इसलिए दोस्तों यहाँ पे जो हमारी परफेक्ट साइज होने वाली है इस स्टेटर के लिए तो साढ़े इक्कीस इंच, यानी कि रनिंग कॉइल को जो आपको बनानी है दोस्तों फर्मे को साढ़े इक्कीस इंच पे सेट करनी है। काफी बेहतर यहाँ पे जो है कॉइल साइज निकल के आने वाली है। यहीं पे दोस्तों अगर कॉइल पिच की बात की जाए तो दोस्तों यहाँ पे आपको कॉइल पिच होने वाली है एक से चार में एक राउंड और एक से छः में आपको जो है दो राउंड करनी है। तो हमारी रनिंग कॉइल की कुछ इस तरह से डाटा है। यहीं पे दोस्तों अगर वायर वेट की बात की जाए तो यहाँ पे टोटल जो आपको वायर लगने वाली है वो हमारी अठहत्तर ग्राम रनिंग कॉइल में लगेगी। यहाँ पे हम जो रनिंग कॉइल की डाटा तो जान लिया है। अब सबसे पहले हम इस कॉइल को जो है इस स्लॉट के अंदर इंस्टॉलेशन करते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम जो है स्टार्टिंग कॉइल की आपको मैं डाटा बताऊंगा। सो, इस तरह से दोस्तों हमारी रनिंग कॉइल की टोटल सेट दोस्तों डल के कंप्लीट हो चुकी है स्लॉट में। अब दोस्तों यहाँ पे आपको मैं स्टार्टिंग कॉइल की डाटा बता देता हूँ। तो यहाँ पे कॉइल साइज आप देख सकते हो कितनी जबरदस्त है, यानी कि ना ही आपकी कॉइल साइज दोस्तों बड़ा होने वाला है ना ही यहाँ पे छोटा, यानी कि परफेक्ट साइज यहाँ पे जो होने वाली है। अब दोस्तों यहाँ पे स्टार्टिंग कॉइल की बात आती है, चलिए आपको मैं स्टार्टिंग की डाटा बता देता हूँ। तो स्टार्टिंग कॉइल में अगर एस डब्ल्यू जी की बात की जाए, यहाँ पे 30 नंबर की aluminum वायर दोस्तों मैं फिर से यूज किया हूँ। रनिंग में भी 30 ही रखा है और स्टार्टिंग में भी मैं 30 से ही यहाँ पे मैं रिवाइंड कर रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे इसके जगह पे आप जो है बत्तीस नंबर की भी वायर ले सकते हो। तो आगे आपको मैं बता दूंगा बत्तीस से आपको जो है डाटा कौन सी डालनी है। और यहीं पे दोस्तों अगर कॉइल टर्न की बात की जाए तो यहाँ पे एक सेट में जो हमने टर्न डाला है दोस्तों वो हमारी डेढ़ सौ टर्न है, यानी कि एक सेट की माला हमने बनाया है 150 टर्न की। इस तरह से दोस्तों हमने यहाँ पे जो एक सौ पचास की चार यहाँ पे जो कॉइल बना लिया है। यहीं पे दोस्तों अगर कॉइल डिस्टेंस की बात की जाए तो यहाँ पे स्टार्टिंग कॉइल में आपको जो इक्कीस इंच पे कॉइल को बनानी है। और यहीं पे दोस्तों कॉइल पिच की अगर बात की जाए तो कॉइल पिच आपकी यहाँ पे जो सेम होने वाली है, यानी कि एक से चार में एक राउंड और एक से छः में दो राउंड करनी है, यानी कि रनिंग की तरह सेम टू सेम। यहीं पे दोस्तों अगर वायर वेट की बात की जाए तो यहाँ पे स्टार्टिंग कॉइल में जो आपकी वायर वेट लगने वाली है वो हमारी होगी बहत्तर ग्राम। इस तरह से यहाँ पे इसकी डाटा है। अगर दोस्तों आप स्टार्टिंग कॉइल को बत्तीस नंबर से Rewinding करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे जो टर्न देनी है बत्तीस नंबर से एक टर्न। यहाँ पे कॉइल पिच, कॉइल डिस्टेंस, हर चीज़ आपकी यहाँ पे सेम होने वाली है। ये जो हमारी सारा कॉइल है दोस्तों, इसे दोस्तों हम स्लॉट के अंदर सबसे पहले हम इंस्टॉल कर देते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं मोटर को सिलाई करके कनेक्शन करके आपको मैं चला के दिखाने वाला हूँ ये जो हमारी डाटा है दोस्तों ये कैसा रिस्पॉन्स दे रही है। इस तरह से हमारी ये स्टेटर जो है पूरी तरह से बन के तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हो। तो आइए फ्रेंड्स इसके बॉडी के साथ इस स्टेटर को मैं फिट करता हूँ और आपको मैं यहाँ पे चला के दिखाता हूँ यहाँ पे रिस्पॉन्स कैसा मिल रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों हमने पंखे को जो है पूरी तरह से फिट कर लिया है, स्टेटर भी आप देख सकते हो इसके अंदर हमने यहाँ पे जो है डाल लिया है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ इसके अंदर कैपेसिटर हमने कितना लगाया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों हमने यहाँ पे जो चार एम की कैपेसिटर लगाया है। अब आपको मैं यहाँ पे इसकी हवा चेक करा के दिखाता हूँ ये हमारी कितनी ज़्यादा यहाँ पे हवा दे रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितनी ज़बरदस्त तरीका से हमारी ये फैन घूम रही है। एक कपड़े की मदद से हवा चेक करा के दिखाता हूँ। देख सकते हो यहाँ पे जो कपड़े को किस तरह से उड़ा रही है। यहाँ पे आपको जो ऐसे पता नहीं चलेगा, आप इस डाटा को एक बार यूज करके देखिए और हमें जो है रिस्पॉन्स जरूर बताइए, रिजल्ट आपके सामने होगी। तो यहाँ पे हवा दोस्तों ये काफी अच्छी तगड़ी यहाँ पे जो बना रही है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और साथ ही फ्रेंड्स जो बंदे चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि न्यू लेटेस्ट हमारी जो भी आने वाली वीडियो होगी आप लोग को जल्द देखने के लिए। तो आज की इस वीडियो में इतना ही और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नई वीडियो किसी नई फोल्ड के साथ। तब तक के लिए अलविदा, टेक केयर, बाय बाय।